नमस्कार दोस्तों, welcome to your own channel Learn to Earn by AKR. So friends, today would be discussing about Tata consumer products के बारे में फ्रेंड, जहां पर आज RIGHT ISSUE को लेकर के इंपॉर्टेंट अपडेट है। RIGHT ISSUE आज से ओपन हो जाएगा, तो हम लोग चेक करेंगे अपने RIGHT ISSUE को अप्लाई कैसे करेंगे, RIGHT ISSUE कंपनी क्यों लाती है, इन सभी चीजों को डिटेल में चेक करने वाले हैं अबाउट RIGHT ISSUE. तो चलिए स्टार्ट करते हैं अबाउट Tata Consumer Products, जहां पर देख सकते हैं आज का इसका क्लोजिंग प्राइस है ट्वेल्व हंड्रेड टू का, बारह सौ दो का क्लोजिंग प्राइस है, zero point seven zero percent यहाँ पर उछाल के साथ आज क्लोजिंग देखने को मिल रहा है। RIGHT ISSUE से रिलेटेड अपडेट चलिए सभी चीजों को भी हम लोग फटाफट चेक करेंगे फ्रेंड। तो देखिए कंपनी जो रहता है फंड रेज करने वाली है थ्रू RIGHT ISSUE, तीन हजार करोड़ का देख सकते हैं यहाँ पर फंड रेज हो रहा है। एंड यहाँ पर जो रहता है कंपनी जो रहता है, देखिए RIGHT ISSUE का प्राइस जो फिक्स किया है वो है एट हंड्रेड एटीन, आठ सौ अठारह रुपये प्रति शेयर का यहाँ पर RIGHT ISSUE का प्राइस फिक्स किया गया है। रिकॉर्डेड ट्वेंटी सेवन जुलाई two thousand twenty four Saturday का दिन था। तो फ्रेंड मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि ट्रिकी सिचुएशन है, इसका लास्ट डेट क्या रहेगा वो है ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई, पच्चीस जुलाई इसके लिए लास्ट डेट था। जो भी शेयर को पच्चीस जुलाई तक खरीद करके डीमैट अकाउंट में रिकॉर्ड डेट तक रखेंगे वो इस कॉर्पोरेट इवेंट के लिए एलिजिबल रहेंगे। एंड फ्रेंड यहाँ पर जो रहता है कंपनी आपको काफी डिस्काउंटेड प्राइस में ये शेयर अभी खरीदने का मौका दे रही है। देख सकते हैं बारह सौ दो का प्राइस अभी चल रहा है, एट हंड्रेड एटीन, आठ सौ अठारह के प्राइस में आपको आप इस शेयर के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको रिकॉर्ड डेट तक ये शेयर को रखना था। अब फ्रेंड है इंपॉर्टेंट चीज की इशू देखिए ओपन हो रहा है फिफ्थ अगस्त एंड क्लोज हो जाएगा नाइनटीन अगस्त। स्टार्ट हो रहा है पांच अगस्त दो हज़ार चौबीस को ओपन हो रहा है एंड ध्यान दीजिएगा क्लोज हो जाएगा नाइनटीन अगस्त। तो आपको अगर आप इस इवेंट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, आप अप्लाई करना चाहते हैं RIGHT ISSUE को लेकर के, ध्यान दीजिएगा आज ओपन हो जाएगा, नाइनटीन को ये क्लोज हो जाने वाला है। एंड देखिए साइज था हम लोगों ने डिस्कस किया लगभग तीन हज़ार करोड़ का है, एट हंड्रेड एटीन का इसका प्राइस फिक्स किया गया, इशू का प्राइस है। एंड यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज था जो मैंने पहले ही बोला था कि अगर आप इस इवेंट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो मल्टीपल ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स यानी छब्बीस के मल्टीपल में ही इस शेयर को आपको खरीदना चाहिए था। देखिए यहाँ पर एंटाइटलमेंट रेशियो जो बताया जा रहा है वो देख सकते हैं one right equity share for every twenty six. अगर आपका छब्बीस शेयर है तो आप एक राइट इक्विटी शेयर के लिए आप एलिजिबल हैं। ये एंटाइटलमेंट रेशियो है। पहले ही मैंने आपको बताया था कि आपको अगर आप इस इवेंट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो फ्रैक्शन शेयर्स वगैरह की प्रॉब्लम में ना जाए, छब्बीस के मल्टीपल में ही शेयर को रखने की कोशिश करें, छब्बीस शेयर के मल्टीपल में। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, सबसे पहले चीज समझते हैं RIGHT ISSUE होता क्या है। तो फ्रेंड RIGHT ISSUE जो है is when the company gives rights to its existing share holders to purchase new shares of the company based on their previous existing holding. तो आपको शेयर को खरीदने का मौका दे रही है at a discounted price, company आपको राइट्स दे रही है। इट इज नॉट मैंडेटरी, ये मैंडेटरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि आप इस इवेंट में अगर आपका शेयर है तो आप इसमें अप्लाई करें। For the share holder to apply for this, ये जरूरी नहीं है, मैंडेटरी नहीं है। The company is giving them a choice, आपके पास चॉइस है, आपको मन है तो अप्लाई कीजिए, नहीं मन है तो नहीं अप्लाई कीजिए। इसके अलावा कंपनी RIGHT ISSUE क्यों ला रही है, तो purpose of issue could be to fund new project, नया प्रोजेक्ट के लिए, रिड्यूस डेट, अपना कर्ज को कम करने के लिए। दूसरा है to its restructure its equity capital base, इस कारण से भी कंपनी RIGHT ISSUE लाती है। आगे बढ़ते पूरे प्रोसेस को समझेंगे। तो देखिए अभी क्या है कि जो भी एलिजिबल शेयर होल्डर्स है, चूंकि अब ये ओपन हो चुका है तो सभी शेयर होल्डर्स के अकाउंट में जो रहता है राइट एंटाइटलमेंट दिखना स्टार्ट हो गया in their account prior to the opening of the right issue. Opening होने से पहले स्टार्ट हो जाता है, अभी वो दिख रहा होगा। आरई का मतलब ये नहीं है फ्रेंड कि आपको इसको अप्लाई करना मजबूरी है, मैंडेटरी है। RE is not a right share, और ये राइट शेयर्स नहीं होता बाय इटसेल्फ।
But need to be use to apply for the rights. आप इसके थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। RE will be in the form of temporary demat securities that will expire. वो टेम्पररी डीमैट सिक्योरिटी है जो कि एक्सपायर कर जाएगा if not used for application. और सो अगर आप इसको अप्लाई कीजिए, अगर नहीं या फिर बेच दीजिए, अगर कुछ भी नहीं कीजिएगा तो अपने आप वो एक्सपायर कर जाएगा। अलावा बहुत इंपॉर्टेंट है कैसे इसमें अप्लाई करेंगे। तो एक प्रोसेस हो गया फ्रेंड ऑफलाइन मेथड, दूसरा हो गया ऑनलाइन मेथड। आपको ऑफलाइन मेथड में फॉर्म को डाउनलोड करना है, फिल करना है, आगे का प्रोसेस में डिस्कस करेंगे। ऑनलाइन मेथड में क्या है कि पहले चेक कीजिए कि आपका बैंक जो रहता है आसबा को सपोर्ट करता है कि नहीं करता। अगर सपोर्ट करता है तो ये सबसे बढ़िया मेथड है, अप्लाई कीजिए। आईपीओ के लिए जैसे अप्लाई करते हैं वैसे आप अप्लाई कीजिए। अब आगे बढ़ते हैं, चेक करते हैं डिटेल वे में। तो देखिए ऑनलाइन में क्या है, to apply for right issue shareholder can use application supported by blocked amount. ASBA का फुल फॉर्म है process if their bank support. अगर आपका बैंक सपोर्ट करता है आसबा तो जस्ट लाइक आईपीओ आप अप्लाई कर दीजिए। ऑफलाइन में क्या है, alternatively company registrar transfer agent जो रहता है RTA will send a composite application form via courier to those who can not apply on. जो भी आप ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर सकते आरटीए उसको आपको सेंड करेगा। एंड उसके बाद जो रहता है ये फील्ड फॉर्म को जो रहता है आपको सबमिट करना रहेगा। Self certified syndicate bank S C S B branch में आपको सेंड करना पड़ेगा, उसको सबमिट करके फिल करके सबमिट करना रहेगा। एंड फॉर्म जो रहता है अगर वो आरटीए के थ्रू नहीं आप करते हैं तो form can also be downloaded from BSE and NSE के वेबसाइट से भी आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखिए ये बीएसई एनएसई एनएसई की वेबसाइट में ऐसा जो रहेगा, इसमें आप आईपीओ सेक्शन में जाकर के इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, फ्रेंड जो फॉर्म जो रहेगा उसमें सब कुछ डिटेल आपको लिखा रहेगा, जैसे right issue, ratio, book closure date will be mention, सब कुछ इसमें मेंशन रहेगा, आप उसको चेक कर सकते हैं। एंड जब जब फॉर्म फिल करिएगा देख सकते हैं ये सब आपको मैंडेटरी है, जैसे check DD detail non ASBA के केस में आपको फिल करना रहेगा। सेलेक्ट आपको एनएसडीएल सेलेक्ट करना रहेगा, if DP start with IN, select CDSL, CDSL select कीजिए अगर डीपी आईडी आपका देख सकते हैं न्यूमेरिक रहेगा तब। अब है पैन नंबर जो रहता है उसको फिल कीजिए, जॉइंट अकाउंट है तो उसका भी कीजिए। डीपी डिटेल्स जो रहेगा, डीपी आईडी जो रहेगा उसको फिल कीजिए, DP ID and beneficiary number जो होता है can be found under the profile section of the console, Zerodha के लिए ये। And fifth number signature, signature of both account holder if it is a joint account. अगर जॉइंट अकाउंट है दोनों का सिग्नेचर जरूरत पड़ेगा। सब फॉर्म फिल करने के बाद सबमिट कर दीजिए एससीएसबी ब्रांच में। आ, उसके बाद जो रहेगा the list of the bank can be found on the application, जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें आपको बैंक का ये इसमें पूरा डिटेल्स मिल जाएगा कहाँ सबमिट करना चाहिए। बैंक का डिटेल्स भी बताया जा रहा है कहाँ पर आप सबमिट कर सकते हैं। उसके अलावा जो है अब है नेट बैंकिंग के थ्रू कैसे करेंगे, तो investors can visit their brokerage account online, go to ASBA services option, आपको ब्रोकरेज अकाउंट जाना है, वहां पर आसबा सेक्शन में जाइए, सेलेक्ट कीजिए आईपीओ एफपीओ बायबैक जो भी है, that will show all right issue available, वहां ऑप्शन में दिखेगा सब कुछ आपको, जो भी आईपीओ है एफपीओ बायबैक सब दिखेगा। Fill in the quantity you want to buy and submit the application, वहां से फिल कीजिए, जैसे इसमें दिखेगा, फिल कीजिए एंड सबमिट कर दीजिए। Check the terms and condition, make sure you have sufficient fund in the process transaction. आप ये भी चेक कर लीजिए कि आपके अकाउंट में इतना पैसा है कि नहीं है। Process the transaction and check the order book, फिर ऑर्डर बुक में भी चेक कर लीजिए। एंड उसके अलावा जो रहता है फ्रेंड बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो है कि जब आप अमाउंट जो रहता है वो आपका ब्लॉक्ड हो जाएगा। वंस your order, आपने ऑर्डर दे दिया, प्लेस सक्सेसफुली कर दिया, order amount will be blocked in your account, the amount blocked in the account can not be used for other purpose. वो जो पैसा जो आप ब्लॉक कीजिएगा फिर किसी दूसरे पर्पस के लिए यूज नहीं होगा, which mean you can not withdraw, the money is safe in your account. Withdraw नहीं कर सकते, ब्लॉक्ड हो गया हो। If you are not allotted the share, the amount of which you have applied for the right issue will be unblocked and can be withdrawn by you. So plan your liquidity and need accordingly. जैसा आपका लिक्विडिटी है, ऐसा नहीं कि आप अप्लाई कर दे बाद में पैसा नहीं आपके पास, प्रॉब्लम हो जाए। तो ये जो डिटेल है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर ध्यान से इसको देख लीजिएगा। उसके अलावा फ्रेंड है, should you apply for right issue, क्या आपको RIGHT ISSUE में अप्लाई करना चाहिए? तो फ्रेंड दो तरह की चीजें, अगर कंपनी का फाइनेंशियल बहुत अच्छा है, कंडीशन बहुत अच्छा है, तब तो फिर ठीक ठाक है। अगर कंपनी जो रहता है फाइनेंशियल अच्छा नहीं है, then आप थोड़ा सा यहाँ पर रिस्की सिचुएशन है, इसको आप रीड आउट कर सकते हैं। लेकिन because क्यों RIGHT ISSUE जो रहता है बहुत टेम्पटिंग लगता है कि नहीं बहुत सस्ते दाम में आपको मिल रहा है, लेकिन अगर उसका फाइनेंशियल बहुत शेकी रहेगा, थोड़ा सा कंडीशन कंपनी का खराब है, तो थोड़ा सा आप इसमें सोच समझ के अप्लाई कीजिए। इस केस में जो कंपनी जो है ब्रांड अच्छा कंपनी है तो ठीक ठाक है यहाँ पर। ये तो खराब कंपनी के बारे में हो गया। अगर मान लीजिए कंपनी अच्छी है, on the other hand if company has been good dividend payer and stock price is always high, company का प्राइस हमेशा हाई रहा है for you to invest, then right issue are the opportunity time for you to invest. तो फ्रेंड अच्छे कंपनी में अगर अप्लाई करते हैं तो इट्स ओके, अगर फाइनेंशियल कंपनी का खराब है तो फिर बहुत रिस्की हो सकता है। सो फ्रेंड ये था complete update regarding Tata consumer right issue update. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।